हाई लो ख्रेंट्स गुड इबिनिंग स्वागत है आप सबका स्युक्रुपा कलासेच पर दोस्तों इस वीडियो में हम लोग SSC CGL एकजाम 2023 के 24, 25 वं 26 जुलाई की एलसिप्ट में पूछे जा सकने वाले GKGS हुआ Current Affairs के संभावित महत्पूर्ण परसनों को साल्प करेंगे दोस्तों ये वीडियो हमारा आपके एकजाम में पूछे गए परसनों को पूरी तना से एनलाईज करके बनाएगा एक महत्पूर्ण वीडियो है तो दोस्तों आप लोग इने कांस्टेट होका साल्प करें कोस्टन्स कम सही होने पर पूर्ण परसनों का रिवीजन करें ताकि 24, 25 वाँ 26 जुलाई को आप लोग GKGS वाँ Current Affairs के टापिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें तो चले दोस्तों यादा समय ना लेते हुए हम लोग इन संभावित महत्पूर्ण परसनों को साल्प करना शुरू करते हैं दोस्तों Question No.1 है हमारा भारत में पहली पंच वर्षय योजना कब शुरू की गई वन डेक जाम में बार-बार पूछा गया Question है दोस्तों राइट एंसर होगा इसका भारत में पहली पंच वर्षय योजना एक अपरेल 1951 से शुरू की गई थोड़ा से यहाँ पे डिटेल में बात करेंगे दोस्तों बहुत सरे Questions हैं जो कि पंच वर्षय योजना का संग्मिधान में कहीं पर भी कोई उल्लेक नहीं है केंद्रिय मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव के द्वारा 15 मार्च 1950 को पंच वर्षय योजना का निर्माड किया गया था टोटल बारा पंच वर्षिय उजना भारत में चलाई गई पर्थम पंच वर्षिय उजना एक अप्रेल सुक्याओं से शुरू हुई और बारोई पंच वर्षिय उजना का कारिकाल था दो हजार बारा से दो हजार सत्रा पर्थम पंच वर्षिय उजना का मुख दोस्तों जो आधारिती ये भी बार-बार पूछा जाता है आगे चलेंगे दोस्तों हम लोग question number two की गोर question है तेर्वां 73 वा संग्विधान संसोधन किससे सम्बंधित है बार बार पूछा के दोस्तों question है ये right answer हो गए इसका 73 वा संग्विधान संसोददन जो कि 2002 में किया गये था उननीज सोरी दोस्तों 1982 में किया गये था या कंचाईती राज़वोस्था पर आधारित है भारतिय सम्विधान की अनुसूची 11 में जो कि सम्विधान का भाग 9 है ये विध्यान रखेंगे अनुसूची 11 भाग 9 भाग सुरी दोस्तों अनुशूची 11 और भाग 9 ठीक है इसमें दोस्तों पंचायती राजव्योस्था का उलेख किया गया है भारतिय समिधान के अनुचे चालिस में जो की राजी के नीत निर्देशक्तत्य के अंतरगत आता है इसमें भी दोस्तों पंचायती लागू कर सकता है सरपरता मिसे राजश्थान के नागोर जिले में 2 अक्टूबर 1969 को पंचायती राजवैउ emo sky का सुभार्म किया गया था बलवन्त राइ महता भरभा पूछा था है समीति का संबन्द तो इनका संथिका संबन्द था पंचायती राजवैउस्था से इन्हों नहीं तिर स्थरीय पंचायती राजविवस्ता का सुझाव दिया था। जो कि मान्नी हो गया। वह तीन स्थरीय थे। गराम-पंचायत , छेटर-पंचायत नर्थ. यह इतना 것으로 त extrêmement ध्floor ठ़ान रखेंगी। यानि कि सन्युक्त राष्ट सैचिक बैज्ञाने की ओम सांस्किर्थिक संगठन और इसका मुख्याला दोस्तों फ्रांस की राष्दानी पेरिस में है आगे चलेंगे हम लोग भारतिय राष्टी कांगरेश की पर्थम महिला अध्यास कौन थी क्योंकि इसके अध्यास के बारे में बात की गई दोस्तों आपके एक जामे पूछे जाने कोस्चन तो पर्थम महिला अध्यास थी and education और पर्थम दोस्तों जो मुसलिम अध्यास थे वो थे बदरुथिन अपना 28 देसंबर 1885 को बंबई में की गई थी, इसमें टोटल 72 परतिनिदियों ने भाग लिया था, पर्थम इसके दोस्तों भारती राष्टी कांग्रेस के जो अध्यश थे, वो थे जी बी मावलंकर, सोरी दोस्तों, जी बी मावलंकर बोल दिये, बेमेश चंद्र बनार जी और परजन टाइम यानि की वर्तमान में इसके अध्यश है, मलिकारजुन खरगे, ये इतना हैं से ध्यान रखेंगे, अगला कोश्चन है, भारत के नए केंद्रिय सतरकता आयुक तो कौन बने हैं, तो भारत के नए केंद्रिय सतरकता आयुक बने हैं, परबीन, कुमार, सिर गई थी और इसके स्थान पर नीती आयोक की स्थापना कर दी गई थी कब की गई थी एक जन्वरी 2015 को भारवा पुछा था तो ध्याना केंगे नीती आयोक की स्थापना हुई थी एक जन्वरी 2015 को और इसके जो पर्थम उपाध्यस थे वो अर्बिंद पनघडिया थे अध्यस दोस्तों वही होते हैं जो पर्जन टाइम में प्रधान मंत्री होते हैं उपाध्यश अलग होता है तो पर्थम उपाध्य नितियायोक के कों थे अर्बिंद पनघडिया और इसके CEO थे यानि की चीप एक्जुकेटिव आफिसर मुख कारिकारी अदिकारी सिंधु सिरी खुलर अब दोस्तों पर्जन टाइम की बात कर लेते हैं तो पर्जन टाइम में नीतियायोक के अद्ध्यश है नीतियायोक के उपाध्यश है सुमन कुमार वेरी और इसके जो CEO हैं पर्जन टाइम में वी वी आर सु बर्धाटिय आप लोग घ्यान रखेंगे करेंट में भी most important question है दोस्तों ये next question 200 जन संख्या दिवस कब मनायाता है right answer हुआ 11 जुलाई को हाली में मनाया गया है इस दिरिष्टी से देखे तो most important question है आगे चलेंगे हम लोग next question की और अगला question है दोस्तों कांग्रेस का पर्थम विभाजन किस अधिवेशन में हुआ तो कांग्रेस का पर्थम विभाजन हुआ था 1907 के सूरत अधिवेशन में और पूरा जो की 1916 में लखनों में अधिवेशन हुआ था दोनों दल यानि की गरम दल नरम दल एक हो गए थे यानि 1907 में विभाजन हुआ और 1916 के लखनों अधिवेशन में पूरा दोनों दल एक हो गए थे नेक्स्ट कोश्चन मोश्टूम पढ़ा कोश्चन घूमर किस राज का परमुख लोक निर थे तो यह राजस्थान का है अगला कोश्चन करमा किस राज का परमुख लोक निर थे तो यह जहार खंड का है ऐसे कोश्चन आपके हर सिप्टम में पूछे जा रहे है नेक्स्ट भारते किरसी अनुसंधान संस्थान का है इस्थित है राइट एंसर होगा नई दिल्ली में अगला कोश्चन यांत्री कुर्जा को बिद्दुत उर्जा में बदलने वाला यंत्र है तो कौन सा है डाइनेमो है नेक्स्ट जद्दा लोक निरते किस राज से संबन दित है तो यह माचल पर्देश से ध्यान रखेंगे घूमर करमा और जद्दा नेक्स्ट दूरवीन का अगला कोश्चन है भारत का पहला जियोलाजिकल पार कहा स्थापित किया जाएगा तो जबलपुर मद्धिपर्देश में किया जाएगा आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट कोश्चन क्यों है अगला कोश्चन दोस्तो आप्रेशन फलट का संबन किस से है राइट एंसर नेक्स्ट न्यूटन की गति का पर्थम नियम कहलाता है तो क्या कहलाता है जड़त का नियम अगला कोश्चन है पीतल किन धातों का मिसन है राइट एंसर होगा ताबा तथा जस्ता का नेक्स्ट हाल ही में आउपचारिक रूप से मैक महान रेखा को किस देश ने माननेता द हुई थी हम लोग बात कर हुई चिके हैं इसका 28 दिसम्बर 1885 को आगे चलेंगे हम लोग next question की और अगला question दोस्तों वायू मंडल में के सबसे निचली परत को क्या कहते हैं तो वायू मंडल के सबसे निचली परत को हम लोग छो मंडल के नाम से जनते हैं जिसमें की बादल बंते हमें वह और सा होती है इसके उपर समताफ मंडल है जो जोकि वाई आन परिवान के लिए आदर सद ती प्रस्थ। करता है और समताफ मंडल के ही उपरी हिस्से में ओजों पत्का विस्तार है, जोकि सूर्व से निकलने वाली अल्ट्रावेलिATE किंडों से हमारी रच्छा करता है इसके उपर दोस्तों मध्य मंडल है मध्य मंडल के उपर बहिर आयन मंडल है जो कि रेडियो के परसाण के लिए जना आता है और लास्ट में सबसे उपरी हिस्से में बहिर मंडल का विस्तार है वाइव मंडल में पाई जाने वाली सरबादिक मात्रा में बारबाप पूछा थे सबसे ज़्यादा मात्रा में यानि कि पूछे पाई जाने वाली गहस है तो कौन सी है नाइट प्रोजन है नेक्स्ट हाली में नकल बिरोधी कानून 2030 इसको किस राजी द्वारा लागो किया गया है राजस्तान राजी के द्वारा next, सोनार अधिकांस्ता परियोग में लाई आता है, किसके दौरा, नाविकों के दौरा, नाविकों, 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 जो नाविक होते हैं, उनके दौरा सोनार अधिकांस्ता परियोग में लाई आती है, समुद्र की गहराई जानने के लिए, next, नंदा दे अपका 1582 एक कोश्चन में दो कोश्चन तिन कोश्चन इधा उधा से बना लिए जाते हैं सबसे बड़ा लिखे संविदान किस देश का तो भारत का है भारत बिश का सबसे बड़ा लोकतांतरिक देश भी है नेक्ष्ट, भाखडा नांगल प्रयोजना किस नदी पर निर्मित है तो 17 पर नदी पर है पूले आज़े दोस्तों कि भाखडा नांगल प्रयोजना किस राज में इस्थित है तो पंजाब राज ऐसा विध्यान देजएगा नेक्स्ट, हाली में राष्टिक संस्किर्थी महोसो दोहजार तेस का आयोजन, आगे चलेंगे हम लोग, नेक्स्ट कोश्चन क्यों, अगला कोश्चन दोर्थो करेंड का है, मोस्ट इंपाड़ो कोश्चन, हरजन पतिकाय का संपादन किस ने किया, ये बता है, तो महातमा गा कर लेंगे दोस्टों, क्योंकि कोश्चन यहां से रिपीट भी हो रहे है, सबसे पहले ब्रह्म समाज, जिसके स्थापना राजा राम और राए के द्वारा, 828 में की गई, उसके बाद प्रार्थना समाज, जो की आपके एक्जाम में पूछा गया, आत्माय राम पांडरों इसके दोस्तों संस्थापक है, उसके बाद दोस्तों रामकिर्स मिसन की स्थापना, जिसके स्थापना स्थापना स्वामी बेका ने अपने अध्यात्मी गुरू रामकिर्स प्रमहंस के नाम से रामकिर्स मिसन की स्थापना की थी, 1897 में उसके बाद आरी समाज पूछा पूले ने की थी, next, सहनामा के रहे चाहिता कोनों फिर दोसी है, इसे question आपके trend में चल ले हैं, subscribe करें दोस्तों आप हमारे चैनल स्युक्रुपा कलासेश को इसी तरह के वीडियो के लिए, आगे चलेंगे हम लोग, दोस्तों इसके लावा हमारे इस्टेजी चैनल स्युक्रु प्रिशन चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल स्युक्रुपा कलासेश को सब्सक्राइब जरूर करें, next, प्रिशन किया गया, तो 19 अपरेल 1975 को ये भारत का पर्थम भूब गरा है, कौनसा, आरिवहट, next, फारवर्ड बलाग पार्टी के स्थापना किस ने की थी, राइटेंसर होगा, सुवाज चंद्र बोस ने, next, सिमला समझोता की इन दो देशों की मद्ध हुआ था, राइटेंसर होगा, भारत होगा, पाकिस्तान के, अगला कोश्चन है, किस मौर्ज सासक ने धम का परित्पादन किया था, तो समराठ असोक नहीं किया था, most important topic, इन्होंने 261 हिसा बार-बार पूछे जाते हैं, और यह बहुत धर्म के मिया थे, यह भी आप लोग ध्यान रखेंगे, अगला कोश्चन, अमुक्त मालियत की रशना किसने की, राइटेंसर होगा, किरसंड देव, रायने, next, काली बंगा भारत के किस राज में इस्तिता है, राजस्थान अगला कोश्चन, काजी रंगा, राश्टे उध्यान भात के किस राज में इस्तिता है, अगला कोश्चन, सेंवधान के किस बंग में पंचयथी राज वियुष्था का प्रावधान ने, तो आम लोग इस पर चर्चा करी चुक यह है, next, षरकारिया योग का संबंद बताने रेटिनल आपका राइट एंसर होगा नेक्स्ट पुर्सों के फीफा बिस कप मैच में अमपारिंग करने वाली बिस की पहली महिला कौन बनी है तो स्टेफनी फ्रोपार्ट हैं जो कि फ्रांस से आती है ये कोश्चन भी तब पूछा नहींगा दोस्तों करेंट का मोश्ट उपार्ट हैं इसलिए हम इसे स्रीज से हटा नहीं रहें नेक्स्ट क्यूरी किसकी काई है राइट एंसर होगा रेडियों सक्रिय अता की नेक्स्ट परसेदी टेंपल टन प्रवसकार 2022 किसने जीता है राइट एंसर होगा फ्रेंक बिलजिक ने पूछा गया कोश्चन है नेक्स्ट किस विटामिन के कमी से रखत का थक्का नहीं बनता है राइट एंसर होगा विटामिन के के अगला कोश्चन वीटामिन के यहाँ से बारबा पुचाता है दोस्तों किस वीटामिन के कमी से रगत का थक्का नहीं बनता है वीटामिन के हीमोफिलियारोकसे गर्षित बेक्त में कौन से बिटामिन के कमी होती तब भी के यानि कि हीमोफिलियारोकसे गर्षित बेक्त में बिटामिन के कमी होती है बिटामिन के कमी के कारण रगत का थक्का नहीं बनता है एका रेटिनाल हुआ और सिखा क्या हुआ एस्कॉर्बिक अमल अगला कोश्चन दोस्तों मौरी सासा का सोग ने कलिंग पर कब आकराओं किया 261 हिसा पूर हम रोग चर्चा कर चुके हैं भारत के ने चीफ आप डिफेंस स्टाप यानि की सीडियस कौन बने हैं चेचसल में पूछा गया कोश्चन दोस्तों निल चौहा नेक्स्ट संग्धान की आठ हुईन सूची में भासाओं की संख्या टोटल 22 भासा हैं कुंसे इन सूची है आठ हुई है नेक्स्ट पाक जल संदी किंदू देशों को लग करती राइट एंसर होगा भारत युम सी लंका को नेक्स्ट कोशन आर्बिया की स्थापना का हुई राइट एंसर होगा एक अपरेल 1935 को अब आप लोग दोस्तों कमेंट करके बताएंगे कि इसका दोस्तों राष्टिक कर पैमाना है रिक्टर स्केल पैमाना पर सिस्मो गरापना मकियंद से भोकम के तीवरता की माप की जाती है एकला कोशन आगाख कब किस खेल से संबंदीत है राइट एंसर होगा हां की से नेक्स्ट संसद के सहनुक तद्वेशन को कौन बुलाता है तो राष्ट पती बुलाते इने संबोधित भी राष्ट पती करते है और संसद का जो निचला सदन है लोकसभा उनको भंग करने का यह सारी सकतिया राष्ट पती के पास है लेकिन जब अध्युशता की बात होगी यानि की संसद के संद्वेशन की अध्युशता किसके द्वारत की जाती है तब आप ल गुगल वन्स के स्थापना कब हुई तो 1526 इसभी में हुई थी, next, महत्मा बुद्ध ने अपना पहला उप्देश कहां दिया, तो साधनात में दिय थी, महत्मा बुद्ध ने अपना पहला उप्देश साधनात में दिया था, जिसे हम लोग धर्म चेकर परवतन के नाम से जानते हैं, और इस सीरीज का लास्ट कोस्टन दोस्तों, भारत में गुलाम वन्स का संस्थापक कुन था, राइट एंसरो का कुत्व बिद्धिन एवक, तो दोस्तों इस सीरीज के टाप यम सी क्यूच के प्रस्न, जिसको हम लोगों यहां पर सालप के हैं, उम्मिद हैं आप सभी लोगों ने सालप के होंगे, और देखे होंगे कि यहां से आपके कितने परस्न सही हो रहे हैं, तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोज के लिए, आप हमारे चैनल सुक्रुपा कलासे से जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे दोर अदे जाने वाले सभी वीडियो आप करम से सबसे पहले देख सकें तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स भारवाची